Hello friends, welcome to my channel NSP Learning Hub because learning is life. Hello friends, आज मैं आपके सामने क्लास टेंथ के हिंदी मीडियम बच्चों के लिए मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर डिस्कस करने जा रही हूँ। ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो चलिए करते हैं स्टार्ट।
बच्चों, आज ये मैंने ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर, उनको फाइव फाइव क्वेश्चंस में लिया है, जिसमें कि दो दो पार्ट हैं। एक एक पार्ट में आपको समझाती जाऊंगी कि कैसे करना है और सेकंड पार्ट आप खुद करेंगे।
सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित संख्याओं के अभाज्य गुणनफल ज्ञात करो। Number one, one hundred fifty six and two hundred thirty four. अभाज्य गुणनफल का मतलब होता है प्राइम फैक्टराइजेशन।
देखिए, जब हम एक सौ छप्पन के अभाज्य गुणनफल यानी प्राइम फैक्टर करते हैं तो ये लास्ट में इवन नंबर है, तो हम इसको टू से डिवाइड करेंगे सेवेंटी एट आएगा। फिर ये लास्ट में इवन नंबर है यानी कि सम नंबर है, हम फिर टू से डिवाइड करेंगे थर्टी नाइन आएगा। अब थर्टी नाइन को हम लास्ट में देखेंगे, ये विषम संख्या है यानी ऑड नंबर है। जब हम इन दोनों को प्लस करते हैं थ्री और नाइन तो ये ट्वेल्व बनता है, यानी ये थ्री के टेबल से डिवाइड हो जाएगा। जब हम थ्री के टेबल से डिवाइड करेंगे तो हमें थर्टीन मिलेगा, जो कि अपने आप में ही एक अभाज्य गुणनफल है यानी अभाज्य संख्या है। तो इसका एक सौ छप्पन के प्राइम फैक्टर बने टू की power two multiply three multiply thirteen. चलिए अब आप लोगों को दो सौ चौंतीस के अभाज्य गुणनफल ज्ञात करने हैं। वीडियो को पॉज करो, आप, आप अपने आप खुद करने की कोशिश करो। One two three four five, okay. अब मैं इसका आंसर बताती हूँ। देखिए, जब हम दो सौ चौंतीस का अभाज्य गुणनफल करेंगे तो ये लास्ट में इवन नंबर है, हम टू से डिवाइड करेंगे तो one one seventy one one seven आएगा, जो कि लास्ट में ऑड नंबर है। तो इन हम इन तीनों को नंबर को प्लस करके देखते हैं तो तीनों का सम वन वन सेवन का नाइन आता है, यानी ये थ्री के टेबल से डिवाइड हो जाएगा। थ्री से डिवाइड करेंगे थर्टी नाइन, फिर ये थ्री के टेबल से डिवाइड होगा थर्टीन, और थर्टीन अपने आप में एक अभाज्य संख्या है। तो दो सौ चौंतीस के गुणनफल होंगे टू मल्टीप्लाई थ्री की पावर टू मल्टीप्लाई थर्टीन। बच्चों, ये दूसरा क्वेश्चन दिया है, एच सी एफ आपको दो नंबर का दिया हुआ है और एल सी एम आपको निकालना है। ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार आता है, हर साल ही आता है ये एक क्वेश्चन, तो इसकी प्रैक्टिस करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे मैंने दो एग्जाम्पल दिए हैं, जिसमें से एक एक मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगी और दूसरा आपको खुद करना है।
देखो बच्चों, टू का पहला क्वेश्चन, आपको सबसे पहले तो ये फॉर्मूला याद करना है कि H C F multiply L C M बराबर होता है दो नंबर के प्रोडक्ट के, यानी कि जो दो नंबर हमें दे रखे हैं उसको हम ए और बी मान लेंगे। तो हमें एच सी एफ दे रखा है three three six and fifty four का हमें एच सी एफ दे रखा है सिक्स, तो एच सी एफ की जगह हम सिक्स रखेंगे और एल सी एम मल्टीप्लाई करके थ्री ए की जगह हम थ्री थ्री सिक्स और बी की जगह फिफ्टी फोर ले लेंगे। अब एल सी एम इक्वल टू दोनों का मल्टीप्लाई, क्योंकि सिक्स यहाँ पर मल्टीप्लाई में वो नीचे आके डिवाइड में हो जाएगा। अब हम इसको डिवाइड करेंगे, सिक्स वन जा सिक्स एंड सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर। अब हम नाइन का मल्टीप्लाई थ्री थ्री सिक्स से करेंगे तो हमें three zero to four number मिलता है, जो कि इसका एलसीएम है। चलिए बच्चों, अब इसका सेकंड पार्ट आप खुद करिए, जिसमें दो नंबर का एचसीएफ आपको फोर दे रखा है और दोनों दो नंबर दे रखे हैं नाइन्टी सिक्स और फोर जीरो फोर। जल्दी से पॉज करिए वीडियो को और इसको करिए। One two three four five. Okay, अब मैं आपको इसको सॉल्व करके दिखाती हूँ। देखो बच्चों, जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो वही फार्मूला फिर से H C F into L C M equal to product of two number. H C F हमें फोर दे रखा है और एल सी एम हमें निकालना है। दो नंबर, एक नाइन्टी सिक्स दे रखा है, दूसरा फोर हंड्रेड फोर दे रखा है। अब एल सी एम निकालने के लिए हम ninety six into four zero four को फोर से डिवाइड करेंगे तो फोर वन जा फोर और फोर, फोर जीरो फोर को हम वन जीरो वन डिवाइड कर देंगे। अब वन जीरो वन का मल्टीप्लाई नाइन्टी सिक्स से करेंगे तो हमें एलसीएम मिल जाएगा इन दोनों नंबर का, जो भी जो कि नाइन सिक्स नाइन सिक्स है। तीसरा क्वेश्चन देखो बच्चों, इसमें आपको एक द्विघात बहुपद यानी कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल निकालना है, जिसमें आपको शून्यांकों का योग और उनका गुणनफल दे रखा है। शून्यांकों का योग यानी कि sum of the zeros and गुणनफल यानी कि प्रोडक्ट ऑफ the zeros दे रखे हैं आपको, और आपको इनका द्विघात बहुपद ज्ञात करना है। पहला मैं आपको सॉल्व करके बता रही हूँ, दूसरा आप अपने आप करेंगे। देखो बच्चों, थर्ड क्वेश्चन के ए पार्ट में हमें शून्यांकों का योग यानी कि अल्फा प्लस बीटा दे रखा है। अल्फा प्लस बीटा हमें दे रखा है टू, जो कि एक अल्फा प्लस बीटा इक्वल होता है माइनस बी अपॉन ए के। इसी तरह शून्यांकों का गुणनफल अल्फा इंटू बीटा दे रखा है, जो कि इक्वल होता है सी अपॉन ए के, और ये हमें सी अपॉन ए दे रखा है माइनस एट के। तो अगर हम इन दोनों इक्वेशन को देखें तो हमारी ए की वैल्यू हमें हम वन मान सकते हैं और बी की वैल्यू दे रखी है हमें माइनस टू और सी की वैल्यू दे रखी है माइनस एट। बी की वैल्यू माइनस टू इसलिए आई है क्योंकि बी की वैल्यू हमारी माइनस बी होता है, माइनस बी अपॉन ए। तो अगर वैल्यू पॉजिटिव है तो हम उसको नेगेटिव मान लेते हैं। अब हम इसको स्टैंडर्ड फॉर्मूले में लगाएंगे जो कि a x square plus b x plus c बराबर इक्वल टू सी ज़ीरो होता है। तो ए एक्स यानी ए की वैल्यू हमारी वन है तो x square minus two x minus eight, क्योंकि बी की वैल्यू हमारी माइनस टू आई है और सी की वैल्यू माइनस एट आई है, तो हमारा बहुपद हुआ x square minus two x minus eight. चलिए बच्चों आप थर्ड क्वेश्चन का सेकंड पार्ट करके दिखाइए, जिनके शून्यांकों का योग माइनस थ्री और गुणनफल माइनस टेन दे रखा है। Ready, one two three four five, okay. देखो बच्चों थर्ड के बी में शून्यांकों का योग यानी कि अल्फा प्लस बीटा आपको दे रखा है माइनस थ्री, तो ये बराबर होता है माइनस बी अपॉन ए के, और शून्यांकों का गुणनफल यानी अल्फा प्लस बीटा आपको दे रखा है माइनस टेन, और ये इक्वल होता है सी अपॉन ए के। तो इससे हमारा ए की वैल्यू आई वन, बी की वैल्यू बी की वैल्यू आई थ्री और सी की वैल्यू आई माइनस टेन। अब हम उसको स्टैंडर्ड फॉर्मूले में लगाएंगे a x square plus b x plus c में, तो हमारा बहुपद मिलेगा हमें x square plus three x minus ten. चलो बच्चों हम क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं। दिए गए रैखिक समीकरण युग्म के लिए ए अपॉन में b, a one upon a two, b one upon b two और c one upon c two ज्ञात कीजिए तथा इनसे निष्कर्ष निकालिए कि दिया गया समीकरण संगत यानी कंसिस्टेंट है या नहीं है या असंगत है। तो पहला हमें समीकरण दे रखा है x minus two y equal to zero और three x plus four y minus twenty equal to zero. चलिए इसको करते हैं। देखो बच्चों क्वेश्चन फोर का A part x minus two y equal to twenty and three x plus four y equal to twenty. अगर हम ए वन अपॉन में ए टू चेक करें तो एक्स अपॉन में थ्री एक्स आता है, यानी कि एक्स से एक्स कट जाएगा और आपकी वैल्यू हो गई वन बाई थ्री। इसी तरह बी वन अपॉन में बी टू हम देखें तो हमारी बी वन की वैल्यू माइनस टू वाई और बी टू की वैल्यू आपकी आ रही है फोर वाई, वाई से वाई कट जाएगा, आपकी वैल्यू आएगी माइनस टू अपॉन फोर। अगर हम देखें तो इसमें ए वन अपॉन में ए टू नॉट इक्वल है b one upon b two के, यानी कि a one upon a two value one by three not equal है माइनस टू बाई फोर के। अतः यह समीकरण युग्म एक प्रतिच्छेदी रेखा युग्म को बनाएगा और इसका कोई, इसका केवल एक हल होगा, क्योंकि ये एक जगह टच कर रहा है इसलिए इसका केवल एक हल होगा। और यह रेखा युग्म एक संगत है, जिनका हल होता है वह संगत रेखा युग्म होता है और जिनका हल नहीं होता वो असंगत रेखा युग्म होते हैं। चलिए बच्चों आप सेकंड क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन के सेकंड पार्ट को आप खुद करेंगे, बी पार्ट को। आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। One two three four five, okay. अब मैं इसका सॉल्यूशन आपको बताती हूँ।
देखो बच्चों, फोर्थ का B part, C six x minus three y plus ten equal to zero and two x minus y plus nine equal to zero. ये दो इक्वेशन आपको दे रखी हैं। ए वन अपॉन में ए टू निकालेंगे तो वो आपका आएगा six x upon two x, यानी टू एक्स से सिक्स एक्स थ्री टाइम्स कट जाएगा। इसी तरह बी वन अपॉन में बी टू आप निकालेंगे तो minus three y upon minus y आ रहा है, यहाँ पर भी आपका माइनस से माइनस कट जाएगा और वाई से वाई कट जाएगा और आपका थ्री बचेगा। इसी तरह अब आप सी वन अपॉन में सी टू देखेंगे तो वो आपको वैल्यू दे रखी है टेन अपॉन में नाइन, यानी कि आपका ए वन अपॉन में ए टू तो इक्वल है बी वन अपॉन में बी टू के, बट ये नॉट इक्वल है सी वन अपॉन में सी टू के। जब इस तरह की कंडीशंस आती है तो ये समीकरण समांतर रेखा युग्म बनाएगा और समांतर रेखा युग्म में क्योंकि ये कहीं पर भी एक दूसरे को टच नहीं करती हैं इसलिए इनका कोई हल नहीं होगा, इसलिए ये रेखा युग्म असंगत कहलाएगी। चलिए बच्चों, आज का लास्ट क्वेश्चन फाइव करते हैं। जांच कीजिए कि निम्नलिखित समीकरण एक द्विघात समीकरण है या नहीं है, यानी कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है या नहीं है। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तब अगर एक, हमारी equation a x square plus b x plus c के फॉर्म में आती है तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, यानी द्विघात समीकरण है, अदरवाइज नहीं है। चलिए हम करके देखते हैं, नंबर वन ए पार्ट को हम करके देखते हैं। देखिए ए पार्ट में x माइनस टू का whole square plus one equal है टू एक्स माइनस थ्री के, तो हम इसमें आइडेंटिटी लगाएंगे ए माइनस बी के होल स्क्वायर वाली, x square minus four x plus four यानी टू टू जा फोर प्लस वन जो हमारा ये वाला दे रखा है equal to two x minus three, x square four minus four x, four plus one five हो गया यहाँ पर, और टू एक्स माइनस थ्री। इसी तरह टू एक्स माइनस थ्री को भी हम एक ही साइड पर लेफ्ट साइड पर ले जाएंगे तो ये इक्वेशन बन जाएगी हमारी x square minus four x, क्योंकि टू फोर एक्स यहाँ पर पहले से ही है, टू एक्स और आ जाएंगे इसलिए माइनस सिक्स एक्स हो जाएगा, प्लस फाइव पहले से हैं, थ्री और आ जाएंगे इधर आके प्लस के हो जाएंगे तो एट हो जाएगा, यानी हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी x square minus six x plus eight. या क्योंकि इसमें एक्स का, एक्स का स्क्वायर आ रहा है इसलिए ये द्विघात समीकरण है। चलिए बच्चों, आप इसका सेकंड पार्ट करके देखिए और बताइए कि ये द्विघात समीकरण बनता है या नहीं बनता। आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। वन टू थ्री फोर फाइव, सारे बच्चे कोशिश करेंगे। चलिए अब मैं इसका आंसर बताती हूँ। देखो बच्चों, जब हम x square plus one upon x square को सॉल्व करते हैं तो हम इसमें एलसीएम लेंगे एक्स स्क्वायर, तो ऊपर एक्स स्क्वायर के साथ एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई होगा तो एक्स की पावर फोर प्लस वन आ जाएगा इक्वल टू टू। जब इसमें हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ये हमारी इक्वेशन बनेगी x square minus two x plus one equal to zero. यह द्विघात समीकरण नहीं है। देखो क्योंकि इसमें x की पावर फोर आ रही है, मैक्सिमम पावर x की फोर आ रही है, इसलिए यह द्विघात समीकरण नहीं है।
ओके बच्चों, ऐसे ही और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर के लिए जो कि हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए होंगे, उसके लिए मैं और भी वीडियोस डालूँगी, तो आप वीडियोस देखते रहें और उसको अपने बच, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें।